बिहार की सबसे रहस्यमयी जगहें जिनके रहस्य जानकर वैज्ञानिक पागल हो गए। नंबर आठ, ओल्ड नालंदा यूनिवर्सिटी। बिहार की यह प्राचीन यूनिवर्सिटी है, लेकिन आज इस यूनिवर्सिटी का नाम सुनते ही लोग कांप उठते हैं। जी हां, आज के समय में यह यूनिवर्सिटी अपने रहस्य के लिए पूरी दुनिया में जानी जाती है। यह यूनिवर्सिटी अपनी रहस्यमयी और भूतिया कहानियों के लिए जानी जाती है। आपको बता दें, इस जगह के बारे में कहा जाता है कि यहाँ पर रात के वक्त में अजीबोगरीब आवाजें सुनाई देती हैं और आग की लपटें दिखाई देती हैं जो अचानक से गायब हो जाती हैं। कुछ लोगों का मानना है कि यह उन लोगों की आत्माएं हैं जो किसी समय यहाँ ज्ञान की खोज में लगे रहते थे, लेकिन यह लोग एक भयानक आक्रमण में मारे गए थे, जिस वजह से लोगों की आत्मा यहाँ पर दिखाई देती है और इसी वजह से इस जगह को एक भूतिया जगह माना जाता है और जिस वजह से इस जगह पर जाने से लोग डरते हैं। नंबर सात, स्कॉटलैंड का महल पटना। ये बिहार का बहुत ही पुराना महल है। ये बिहार में ही नहीं बल्कि पूरे भारत में फेमस है और इसे रिजवान कासल के नाम से भी जाना जाता है। आपको बता दें, इससे कई रहस्य भी जुड़े हुए हैं। दरअसल यह महल कई सालों से ऐसे ही खंडहर अवस्था में पड़ा हुआ है, जिस वजह से कई लोग इस महल को भूतिया महल भी मानते हैं और इस महल की खंडहर अवस्था इस महल को काफी ज्यादा डरावनी बना देती है, जिस वजह से इस महल में जाने से लोग डरते हैं। सच में यह महल देखने पर काफी ज्यादा डरावना लगता है। नंबर छह, कैमूर वाइल्ड लाइफ सैंक्चुअरी। वैसे तो यह जंगल अपनी खूबसूरती के लिए बहुत ही ज्यादा प्रसिद्ध है, लेकिन इसके घने जंगलों में डरावनी कहानियां भी प्रचलित हैं। यहाँ के स्थानीय लोगों का कहना है कि इस जंगल से कई तरह की डरावनी आवाजें आती हैं और लोग यह भी कहता है कि जंगल से कई तरह की रहस्यमयी लाइट भी दिखाई देती हैं, जिस वजह से इस जगह को बिहार की डरावनी जगहों में से एक माना जाता है। नंबर पांच, पटना औरंगाबाद रोड। पटना से औरंगाबाद जाने वाला यह रोड काफी ज्यादा बिजी रहता है, लेकिन इस रोड पर कई रहस्यमयी घटनाएं भी हो चुकी हैं। आपको बता दें, रात के समय में इस रोड पर असाधारण घटनाएं होती ही रहती हैं। जी हां, रात के समय में इस रोड पर कई असाधारण एक्सीडेंट हुए हैं। बता दें, यहां के स्थानीय लोगों का कहना है कि कई वर्षों पहले यहां पर एक भयानक हादसा हुआ था और तभी से यहां पर रात के समय में सफेद साड़ी पहने महिला की आत्मा भटकती रहती है। नंबर चार, शेर शाह सूरी टूम। सासाराम में स्थित शेर शाह सूरी का मकबरा अपने वास्तु सौंदर्य और ऐतिहासिक महत्व के लिए प्रसिद्ध है, लेकिन इसकी दीवारों के अंदर छुपी हुई रहस्यमयी कहानियां भी काफी ज्यादा चर्चित है। बता दें, इस मकबरे के अंदर कई लोगों ने अजीब तरह की आवाजें और किसी के चलने की आहट को सुना है, जो इस जगह को डरावनी जगह बना देती है। यहाँ के लोकल लोगों के अनुसार शेर शाह सूरी की आत्मा इस मकबरे में भटकती रहती है और इसे डिस्टर्ब करने वाले लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ता है और इसी वजह से इस जगह को हॉन्टेड माना जाता है। नंबर तीन, बराबर केव्स। बराबर गुफाएं कई रहस्यों से भरा ऐतिहासिक स्थान है जो अपनी उत्कृष्ट संरचना के लिए मशहूर है। ये गुफाएं बराबर और नागार्जुनी की जुड़वा पहाड़ियों में स्थित है। इस गुफा की दीवारें अंदर से चिकनी और पॉलिश हैं, जो इन गुफाओं को रहस्यमय बनाती हैं और यही कारण है इन गुफाओं की चमक अब तक सुरक्षित है, जो हर किसी को हैरान कर देने वाली बात है। इसके अलावा इन गुफाओं में और भी कई रहस्य छुपे हुए हैं। बराबर पहाड़ी की चार और नागार्जुनी पहाड़ी की तीन गुफाएं साथ मिलकर सतघर के रूप में दिखती हैं और यह गुफाएं बिहार में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में फेमस है और इन गुफाओं की चमत्कारी दीवारों को देखने के लिए लोग दुनिया भर से आते हैं। नंबर दो, रानी मंदिर बिहार। यह मंदिर बिहार में स्थित है, जिसे स्वर्ण मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। और आपको बता दें, इस मंदिर के बारे में कहा जाता है, इस मंदिर के कई रहस्य हैं जिनमें ईंट के अंदर मौजूद गुफा भी शामिल है। और आपको जानकर हैरानी होगी कि रात के अंधेरे में इस मंदिर में रोशनी दिखाई देती है और इस मंदिर से पायल की झंकार की आवाज दूर दूर तक सुनाई देती है। स्थानीय लोगों का कहना है कि यह पायल की आवाज दो किलोमीटर तक सुनाई देती है, जो रानी राजवंशी कुंवर की है। नंबर एक, फल्गु रिवर। यह नदी बिहार की ही नहीं बल्कि भारत की सबसे रहस्यमयी नदियों में से एक है। आपको पता तो इस नदी के बारे में ऐसा कहा जाता है कि यह नदी धरती के अंदर बहती है। जी हां, जिसके बालू को हटाकर इससे पानी निकालकर यहां आने वाले श्रद्धालु अपने पूर्वजों का तर्पण करते हैं। फल्गु नदी जो सालों भर से सूखी दिखाई देती है और इसकी जलधारा अंदर की ओर प्रवाहित होती है। आपको बता दें, इस नदी के पीछे भी एक बड़ा रहस्य है। दरअसल मोक्ष नगरी गया जिले में विष्णुपद मंदिर के तट से होकर बहने वाली फल्गु नदी में पानी जमा नहीं होता है। इसका कारण माता सीता का श्राप माना जाता है। कहा जाता है माता सीता ने इस नदी को श्राप दे दिया था। धार्मिक कथाओं के अनुसार तभी से फल्गु नदी जमीन के नीचे बहने लगी है। अब यहाँ तक वीडियो देख ली है तो फिर वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। धन्यवाद।